स्वागत है दोस्तों आपका Share Market ka GYAN YouTube channel पर। इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप Zerodha पर basket Order लगाकर अपना Investment कर सकते हैं, चाहे वो SIP के थ्रू हो या फिर किसी समय आपने बाई करने के लिए किया हो या फिर आपने trading करने के लिए किया हो या फिर Investment करने के लिए किया हो। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप इस video को ant Tak dekhen taki आपको complete details यहाँ पर समझ में आ सके। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि basket Order होता क्या है। यहाँ पर जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, एक बास्केट है जिसमें कई सारे सामान रखे हुए हैं। जैसे कि आप मॉल में जाते हैं तो आप एक बास्केट लेकर चलते हैं, उस बास्केट में आपको जो पसंद आता है वो आप सामान डालते जाते हैं। उसी तरीके से ये basket Order का भी कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर आपको जो शेयर्स पसंद आते हैं उस शेयर्स को आप अपने बास्केट में डालते रहते हैं। ये बास्केट जो है ये आपको बेनिफिट देता है उस समय जब आपको एक एक करके शेयर्स को अपने एडिशन नहीं करना है ऑर्डर लिस्ट में। यहाँ पर एक बार आप बास्केट बना देते हैं, आप उस बास्केट को कभी भी बाई कर सकते हैं या फिर आप उस बास्केट में कभी भी SIP कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल में देखिए, मैं आपको अपने अकाउंट में ही दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर जैसे देखिए, यहाँ पर टूल्स वाले सेक्शन में आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको बास्केट का ऑप्शन दिखेगा, SIP का ऑप्शन, अलर्ट का ऑप्शन दिखेगा। तो मैंने पहले से एक बास्केट बना के रखा है, उस बास्केट में मैंने कुछ ETFs डाले हैं और उस ETF में मैंने कुछ SIP करके रखे हैं। जैसे देखिए, अगर ETF आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये सारे कुछ ETFs हैं। ये सारे के सारे ही ETF investment के लिए मैंने ये डाल के रखा है इस बास्केट में। यहाँ पर जैसे ही एक बार मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो ये ऑर्डर मार्केट में प्लेस हो जाता है और एक बार में मेरा ETF या फिर कोई भी शेयर हो वो खरीदा जा सकता है। और इसी बास्केट पे मैंने यहाँ पर एक SIP भी ऑन करके रखा है जिसका हर एक महीने में ऑटोमेटिकली ऑर्डर चल जाता है। यहाँ पर इस SIP को आप कर देते हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, बस आप अपने Zerodha के अकाउंट में एक ऑटो मैंडेट लगा दीजिए, आपके अकाउंट में पैसा आते रहेगा और ऑटोमेटिकली आपका जो basket Order है वो हर महीने या फिर जैसे भी आप डेट सेलेक्ट करते हैं उस डेट में एग्जीक्यूट होता रहेगा। तो अब देखिए कैसे basket Order लगाना ये भी मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप पहली बार करने जा रहे हैं तो। तो देखिए यहाँ पर basket Order place करने के लिए सबसे पहले तो आपको एक Zerodha का डीमेट अकाउंट होना ज़रूरी है। अगर Zerodha का डीमेट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से पहला Zerodha अकाउंट ओपन कर ले। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, अभी यूट्यूब में आप जूम करके भी देख सकते हैं अपने, अ, डिटेल्स को। तो यहाँ पर अगर कोई डिटेल्स आपको ठीक से दिख नहीं रहा हो तो आप सिंपली अपने यूट्यूब ऐप पर सिर्फ जूम करिएगा, आपको वो डिटेल्स दिखने लग जाएगा। तो आप जैसे देखिए कैसे बास्केट क्रिएट करना है, तो यहाँ पर न्यू बास्केट का ऑप्शन दिया गया है, सिंपली न्यू बास्केट पे क्लिक करिए। आप अपने बास्केट का नाम दे दीजिए, कुछ भी बास्केट दे देते हैं, जैसे my plan लिख देता हूँ मैं अभी। कंटिन्यू करना है। यहाँ पर अब देखिए मैक्सिमम आप 20 आइटम्स यहाँ पर बास्केट में ऐड कर सकते हैं। तो देखिए सर्च बटन में जाना, आप जिस भी शेयर को ऐड करना चाहते हैं उस शेयर को ऐड कर दीजिए या फिर जिस भी ETF को ऐड करना चाहते हैं उस ETF को ऐड कर दीजिए। अभी जैसे अदानी के जितने भी शेयर्स हैं उनको ऐड करने जा रहे हैं हम आपको एग्जांपल में दिखाने के लिए। यहाँ पर अभी अदानी का शेयर काफ़ी ज़्यादा गिरा हुआ है तो इसलिए मैं आपको इसका एग्जाम्पल से दिखा रहा हूँ। तो देखिए अदानी इंटरप्राइज का शेयर है, ऐड बाई करिए, आपको जितना क्वांटिटी चाहिए वो लिख दीजिए, एक क्वांटिटी तो एक, दो क्वांटिटी तो दो, तो एक क्वांटिटी अभी दे देते हैं क्योंकि हम यहाँ पर Investment कर रहे हैं इसलिए लॉन्ग टर्म का ऑर्डर दे रहे हैं। इंट्राडे कहना रहेगा तो आप सिंपली इंट्राडे का एक बास्केट बना दीजिएगा। हम यहाँ पर अभी Investment का बास्केट बना रहे हैं तो लॉन्ग टर्म यहाँ पर मैंने किया। फिर ऑर्डर टाइप में यहाँ पर आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। नॉर्मली मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप मार्केट रहने दीजिए, जब आप Investment कर रहे हैं और trading वगैरह कर रहे हैं तो आप ये सब सिलेक्ट कर लीजिए। स्टॉप लॉस का भी ऑप्शन है, टारगेट का भी ऑप्शन है, तो ये सब आप चाहे तो नॉर्मली trading में इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर लॉन्ग टर्म में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मोर में भी कुछ अदर ऑप्शन है, इनको भी आप देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अभी मैंने एक शेयर सिलेक्ट किया है तो इसके रिलेटेड जो चार्जेस है और जो मार्जिन लगेगा वो दिख रहा है। तो ये जो चार्जेस है नॉर्मली गवर्नमेंट चार्जेस है, इन्हें ऐसे ही रहने दीजिए, सिंपली अब ऐड कर दीजिए। अब देखिए अदानी इंटरप्राइज ऐड हो गया। अब हम ऐड करने वाले हैं अदानी टोटल गैस को। तो अदानी टोटल गैस सर्च करिए, यहाँ पर ऐसे ही सेम प्रोसेस में जाइए, ऐड बटन करिए, क्वांटिटी अपना दीजिए, लॉन्ग टर्म दीजिए, मार्केट दीजिए, ऐड कर दीजिए। फिर इसी तरीके से और कुछ सर्च करना है तो और सर्च करिए, जैसे अदानी पावर सर्च करना है तो अदानी पावर सर्च कर लीजिए। ऐसे जाइए, ऐड बाई करिए। अब यहाँ पर हम दस क्वांटिटी दे देते हैं, लॉन्ग टर्म में कर देते हैं, यहाँ पर फिर रिफ्रेश करते हैं, ऐड कर देते हैं। अब जैसे कुछ ऐड करना है तो फिर से सर्च करिए, जैसे अदानी पोर्ट्स को हम ऐड कर लेते हैं, इसे ऐड करिए, चार क्वांटिटी दे देता हूँ, फिर ऐड कर देता हूँ। फिर देखिए यहाँ पर और भी कुछ अदानी के शेयर्स हैं, उनके भी ऐड कर देते हैं हम यहाँ पर। तो अदानी ग्रीन एनर्जी भी है, उसे भी ऐड कर देते हैं, यहाँ पर दो क्वांटिटी देते हैं, ऐड कर देते हैं। तो अभी देखिए कितने शेयर हो गए, एक दो तीन चार पाँच शेयर हो गए, पाँच ही शेयर अभी एग्जांपल में रहने देते हैं। और भी दो शेयर है, आप उनको देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। अब देखिए यहाँ पर आपको लास्ट ट्रेडेड प्राइस दिखेगा और जो बास्केट का ऑर्डर वैल्यू वो दिखेगा। तो ये मार्केट में लाइव अपडेट होता है तो वो आपको डायरेक्टली दिख जाएगा। तो देखिए हर एक ऑर्डर को मैंने दो दो हज़ार रुपये करके दिया है। यहाँ पर दो हज़ार आठ सौ, दो हज़ार तीन सौ, दो हज़ार तीन सौ पचपन, दो हज़ार तीन सौ बहत्तर, दो हज़ार तीन सौ अठहत्तर। सिंपली ऐसे आप अपना ऑर्डर सेलेक्ट कर लीजिए। फिर एग्जीक्यूट आप संग संग करना चाहते हैं तो यहाँ पर एग्जीक्यूट बटन दिया गया है, आप उससे एग्जीक्यूट कर सकते हैं। बस आपको अपने अकाउंट में बैलेंस ऐड करना पड़ेगा, जितना बैलेंस आपको दिखा रहा है उतना से थोड़ा सा आप ज़्यादा बैलेंस ऐड करिएगा। जैसे अभी बारह हज़ार दो सौ तिरासी रुपये दिखा रहा है तो आप तेरह हज़ार या फिर बारह हज़ार पाँच सौ रुपये ऐड कर दीजिएगा। ऐसा कहने से क्या होगा कि आपका ऑर्डर रिजेक्ट नहीं होगा। कुछ अदर भी चार्जेस रहते हैं तो वो आपके इंक्लूड होके ऑर्डर कंप्लीट हो जाए। तो सिंपली ऐसे एग्जीक्यूट कर देना है। तो अभी मेरे अकाउंट में बैलेंस नहीं है तो अभी कैंसिल हो जाएगा ऑर्डर, जैसे देख पा रहे रिजेक्ट हो गया। अब जैसे मान लेते हैं आपका बास्केट बन गया। अब इस बास्केट को क्या कहना है, SIP आपको कहना है। तो देखिए न्यू SIP सिलेक्ट करना है, माई प्लान को सिलेक्ट करना है।
फिर देखिए यहाँ पर मंथली शेड्यूल है, एक मंथली शेड्यूल लगा सकते हैं, दो मंथली शेड्यूल लगा सकते हैं, आप जितना चाहे उतना मंथली शेड्यूल लगा सकते हैं। यहाँ पर अपना डेट आप सेलेक्ट कर लीजिए, जिस भी डेट को करना है। मार्केट टाइमिंग सेलेक्ट कर लीजिए, ग्यारह बजे बारह बजे जब भी करना है। अब देखिए बारह हज़ार तीन सौ रुपये हमारे अकाउंट से कटेंगे अभी के मार्केट प्राइस के हिसाब से। अब मान लेते हैं आगे चल के ये मार्केट प्राइस तो और बढ़ेगा ही, तो आप यहाँ पर मैंडेट भी चालू कर दीजिए। जैसे एग्जांपल मैं बताता हूँ, चौदह हज़ार रुपये का आप मैंडेट कर दीजिए अगर बारह हज़ार तीन सौ रुपये का इन्वेस्ट करें तो। बैंक मैंडेट का यहाँ ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करके अपना बैंक मैंडेट ऑन कर सकते हैं। इसके रिलेटेड भी मैंने एक वीडियो बना दिया है, आप Zerodha वाले प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। फिर सिंपली यहाँ पर क्रिएट पर क्लिक करना, आपका जो SIP है वो ओपन हो जाएगा। तो अभी जैसे SIP का नाम नहीं दिया तो कुछ भी नाम दे देते हैं हम, क्रिएट पे करना, आपका यहाँ पर SIP ओपन हो जाएगा। अब जैसे मान लेते हैं आपको अपना SIP नहीं रखना है तो आप सिंपली यहाँ पर डिलीट SIP कर सकते हैं, आपका SIP delete भी हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपना basket Order बना सकते हैं और किसी भी शेयर को ऐड कर सकते हैं और अपना ऑर्डर place कर सकते हैं एक बार में। अब जैसे देखिए आपको पता चल गया है कि कैसे आपको basket Order क्रिएट करना है और उस basket Order में अपना SIP करना है। अब मान लेते हैं अगर आपको basket Order में कुछ चेंजेस करना है तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर वीडियो ख़त्म करने से पहले। देखिए टूल्स वाले सेक्शन में आना है। टूल्स वाले सेक्शन में जैसे कि मैंने आपको माई प्लान बास्केट एक बना के दिखाया, इसमें अगर कुछ चेंजेस करना है, जैसे कि कुछ नया शेयर ऐड करना है या फिर कुछ और करना है, तो सिंपली देखिए यहाँ पर ऊपर में आपको एडिट का बटन दिख रहा है, इस बटन पर क्लिक करिए। यहाँ पर शेयर्स आपको दिख रहे हैं। आप चाहे तो यहाँ पर जिस शेयर को डिलीट करना चाहते हैं सिंपली डिलीट बटन पर क्लिक करिए, वो शेयर डिलीट हो जाएगा। अब मान लेते हैं आपको कोई नया शेयर ऐड करना है तो सिंपली देखिए यहाँ पर आपको सर्च बटन दिख रहा है, इस सर्च बटन पर क्लिक करिए और यहाँ पर जैसे कि कुछ अदर अदानी के शेयर्स को मैंने ऐड नहीं किया था उनको हम ऐड कर लेते हैं। तो जैसे अदानी ट्रांसमिशन भी है एक, उसको हम ऐड कर लेते हैं, सिंपली बाई करते हैं, दो क्वांटिटी के लिए ऐड करते हैं, लॉन्ग टर्म करते हैं, ऐड कर देते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर एक नया शेयर भी ऐड हो गया। पहले यहाँ पर पाँच शेयर थे, अब यहाँ पर छः शेयर हो गया। तो इस तरीके से आप अपने बास्केट को एडिट भी कर सकते हैं और नए शेयर को ऐड भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं एक बार में। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें वीडियो को और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।